रश्मि गौड़ प्रकरण के आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर दिया ज्ञापन। परबतसर नागौर जिले के कुचामन सिटी में करीब सात दिन पूर्व दिनदहाड़े घर में बंधक बनाकर मारपीट करने के बाद गला दबाकर रश्मि गौड़ की हत्या के विरोध एवं आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग पर सोमवार को परबतसर के सर्वसमाज ने मुख्यमंत्री के नाम तहसीलदार को ज्ञापन दिया। बता दें कि कुचामन सिटी में रश्मि गौड़ हत्याकांड के अपराधियों की गिरफ्तारी को लेकर करीब सात दिनों से सर्वसमाज ने सभी जगह विरोध प्रदर्शन जारी कर रखा है। खबरों के मुताबिक रश्मि गौड़ की हत्या के आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग को लेकर परबतसर व डीडवाना में कैंडल मार्च की भी निकाला गया था। इतना सब कुछ करने के बाद भी पुलिस आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। पुलिस सात दिन बाद भी एक भी आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। बता दें कि सर्व समाज के लोगों ने तहसील परिसर में एकत्रित होकर रश्मि की आत्मा शांति के लिए दो मिनट का मौन रखा था। इसके पश्चात मुख्यमंत्री के नाम तहसीलदार सुभाष चंद हेमानी को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन में बताया कि कुचामन में उपखंड कार्यालय के पास पन्नालाल गौड़ के मकान में अज्ञात युवकों ने घुसकर उनकी पुत्री रश्मि गौड़ पर हमला कर हत्या कर दी थी। इस घटना के आज सात दिन बीत जाने के बाद भी कोई आरोपी नहीं पकड़ में आया है। परबतसर से जुगलकिशोर शर्मा की रिपोर्ट।